जंडू पंचारिष्ट एक आयूरवेदिक दवा है, जिसे बिना डॉक्तर के परचे के भी इस्तमाल किया जा सकता है। जंडू पंचारिष्ट बहुत से प्राकृतिक घटकों से निर्मित है, जिसका उप्योग मुख्यता पाचन तंत्र संबंधी विकारों के उपचार के ल जरूरी होता है, वयसकों को अधिकतम 30 ml तक की मात्रा में जंडू पंचारिष्ट का सेवन करना चाहिए। जंडू पंचारिष्ट की खुराक दिन में कभी भी ली जा सकती है। जंडू पंचारिष्ट को गुनगुने पानी के साथ सेवन किया जाता है। तो आईए इसके फाइदे और नुकसान के बारे में जानते हैं। जंडू पंचारिष्ट के फाइदे पाचन कंत्र विकारों के उपचार के लिए हैं। इसलिए पाचन संबंधी कोई भी रोग होने पर नियमित रूप से जंडू पंचारिष्ट का सेवन करे इससे लाब होगा। बधजमी में। बधजमी के इलाज के लिए जंडू पंचारिष्ट हितकारी है। बधजमी को अपच भी कहा जाता है। जिसका कारण अधिक भोजन करना तलाब हुना बासी भोजन करना है पेट में दर्द पेट फूलना बैचेनी बधजमी के मुख्य लक्षन है जंडू पंचारिष्ट के उप्योग से बधजमी की समस्या को दूर किया जा सकता है नियमित रूप से जंडू पंचारिष्ट की खुराक का सेवन करे ऐसा करने से बधजमी कम समय में ही दूर हो जाती है एसिडिटी में फायदे मन एसिडिटी की परेशानी को खत्म करने के लिए जंडू पंचारिष्ट का इस्तमाल किया जा सकता है एसिडिटी के दौरान सीने में जलन मतली उल्टी पेट फूलना घबराहट खासी जैसी परेशानिया देखी जा सकती है एसिडिटी से जल्द निजात पाने के लिए जंडू पंचारिष्ट का सेवन करे इससे फाइदा होगा पेट में गैस से राहत दिलाए जंडू पंचारिष्ट के फाइदे पेट की गैस को खत्म करने के लिए है पेट में गैस होना एक सामान्य समस्या है ज तीने में जलन वर चुभन जैसी परेशानिया देखी जाती है। जंडू पंचारिष्ट का उप्योग पेट की गैस को दूर करने के लिए किया जाता है। जंडू पंचारिष्ट में ऐसे बहुत से तत्व मौजूद होते हैं, जो पेट की गैस से तुरंत राहत दिलाने में मदद करते हैं, इसी लिए गैस होने पर जंडू पंचारिष्ट की उचित मात्रा में सेवन करें। जंडू पंचारिष्ट के नुकसान जंडू पंचारिष्ट के दौरान जंडू पंचारिष्ट का उपयोग करने से पहले डौक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। तो दोस्तों इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरुर करें।